नमस्कार मैं हूँ ओमकार नाथ शास्तुरी मैं यहाँ पर प्रस्तुत करने वाला हूँ कक्षा नौमी की समस्कत की पुस्तक आमोद में से त्रियुद शाह पाथा तेरहवा पाथ यहाँ पर मैं प्रस्तुत करने वाला हूँ जिसका नाम है सर्मा याहा शेलम सर्मा की शेल सर सर्मा कौन है देवताओं की एक सेविका है जो कि जिसका जो सरीर है वह कुट्टिया का है फीमेल डॉक का है है सार्जन पर उसके सारी गूण आ जाना माने देवताओं के सारे गूण आ जाना सील कहलाता है तो सर्मा में देवताओं के सभी गुड़ थे, वह सज्जन थी और वह लालची नहीं थी, इस चीज को दिखाए गया है इस पाठ के मात्यम से, तो चलिए इसको हम पढ़ते हैं त्रियो दशाह पाठा, तेरेवा पाठ सर्मा याहा शेलम, सर्मा का शील वीद वांग में आगता एशा कथा, वीद शास्त्र से आगता आई हुई है कथा एशा, यह कथा पुरा पणया नाम असुराहा, देवा नाम सर्मा धेनुह, सुदेश मपहारन बहुत पहले पणय नाम का एक असुर रहता था, जो देवा नाम सर्मा धेनुह, देताओं की सभी गायों को सुदेश मपहारन अपने देश को ले गया था धेनु नाम अन्वेशनार्थम गायों की खोज के लिए सुपरण इति देवा नाम सेवक था गरुड पड़ी नाम देशम गता हा गरुड पड़ी नाम देशम गता हा पड़े के देश को भेजा गया गायों की खोज के लिए देवताओं का एक सेवक था गरुड वह पड़ी नाम देश्यम पड़ी के देश को भेजा गया माने पड़े जहां रहता था पड़े जहां पर रहता था उस असुर के यहां पर भेजा गया तत्र पड़ी नाम उपहारेही वशाहा गरुड़ा धेनु नाम विश्यन्ना किमापी अकतियत तत्र वहां पर पहुच करके पढ़ी नाम पढ़ी के पढ़ी द्वारा दिये हुए उफार ही वशा उफार के वशी बूतो करके उफार से आकरसितो करके गरुढः घरुढः धेनुनाम विश्य गायों के विश्य में ना किमापे कहते था ना किमापी अकत्यत ना किमापी कुछ भी नहीं अकत्यत कहा तेन स्वामी द्रोहा करता हा उसके द्वारा स्वामी से विद्रो कर लिया अता देवेही पुना सर्मा नाम सुनी प्रेशिता अता देताओं के द्वारा फिर से सर्मा नाम सुनी सर्मा नाम की कुतिया प्रेशिता भीजी गई सर्मा नाम की कुतिया भीजी गई निर्भयतया सुदूरम मार्गम अतिक्रम में निर्भय हो करके निर्भय के साथ निर्भयता के साथ निडरता के साथ सुदूरम बहुत दूर मार्गम अतिक्रम में मार्ग का अतिक्रमन करके मार्ग को पार करके रसा नदीम उत्तीर्य सा पड़ी नाम देशंप्राप्ता रिख्ष स्युक्त नदी को उतीर्य तैर करके सा वह पणी नाम देशं प्राप्ता पणी नाम देश को चली गई पहुझ गई पणी भी कृतम आतित्यम तया ना स्विकृतम पणी भी पणी के द्वारा कृतम किया गया आतित्यम अतिति सत्कार को तया उसकुतिया के द्वारा न स्विकृतम नहीं स्विकार किया गया प्रति निवृत्य देवेभ्या सर्वं वृत्तांतम अकथियत कहा तस्याह स्वामी भक्तिया प्रसनेन इंद्रेन तस्य वरष प्रदत्ता गरुडाय चा सापा य। पहा गरुण के लिए शाप मिला स्वामी भक्ति है कर्तव पालन से गौरो कथा नाम इदम पोवाड़ा गीतम स्वामी भक्ति है स्वामी भक्ति के कर्तव पालन से कर्तव पालन के लिए करतव पालन की गोरो कथा गोरो कथा नाम गोरो कथा रूपी नाम इदम पोवाड़ गीतम इस कथा का नाम है इस गीत का नाम है पोवाड़ गीतम इस गोरो साली कथा का नाम है पोवाड़ गीतम माने स्वामी भक्ति के करतव पालन की यह जो गौरों में कथा है इस कथा का नाम है पोवाड़ गीतम पोवाड़ गीतम नाम है पोवाड़ गीतम लेखक हैं इस पुवाड़ागीत के जो लेखक हैं वैं पंडित प्रभाकर भात खंडे हैं जो कि संस्कत लेखक वर्रेन जो संस्कत लेखन के आचार हैं इस संस्कत लेखक आचार के द्वारा यह हैं संस्कत लेखक आचार के द्वारा पंडित प्रभाकर भात खंडे संस्कत सभायाम देवराज इंद्रह चिंतेदि कहा प्रेशित अव्यह किंकरोन ने को पेद रष्ट हा योग भवेस्दा स्वामी निष्ठ हा सभायम देवराज इंद्रहा सभामे देवराज इंद्रहा सभामे देवराज इंद्रहा देवताओं के इंद्र के सभामे चिंतेती सोच रहा है कहा प्रेशित अव्या सभायम सभामे देवराज इंद्रहा देवराज इंद्रहा चिंतेती सोच रहा है कहा प्रेशित अव्या कि किंकरा नई कोपी दृष्टा हुसे कोई भी सेवक नहीं दिखाई देता है ना कोपी कोपी कोई भी ना नहीं द्रिष्टा दिखाई देता है किंकरो नहीं कोई द्रिष्टा उसे कोई भी सेवक नहीं दिखाई दिया यो भवेस सदा स्वामी निष्टा जो हमेशा स्वामी निष्ठो स्वामी भक्त हो को ऐसा उसे कोई सीवक नहीं दिखाई दिया जाय की वरिंदा तदा फिर क्या हुआ शाहिरा साहिर कहता है सेवाय अम्तत्परा देवगण प्रेया नियुक्ता गोधन प्राप्तर्थम मेघवता अग्यपता सर्म प्रस्तता देवसुनी सर्मा हे जी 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 कहते हैं सेवाय अम्तत्परा सेवामितत्पर देवगण प्रेया देवताओं की अतंद प्रेय नियुक्ता नियुक्त की गई गोधन प्राप्तर्थम गाय की प्राप्त के लिए मघवता आग्यपता सर्मा इंद्र के द्वारा मघवता इंद्र के द्वारा आग्यपता आग्य दी गई सर्मा सर्मा को प्रस्तिता भीज दी गई देव सुनी सर्मा देवताओं की जो सर्मा नाम की कुतिया थी वह भीज दी गई कहां गाय की प्रप्त के लिए भीज दी गई गाय का समचार लाने के लिए भीज दिया गया फिर प्रस्टा देव सुनी सर्मा भेज़ दी गई दीव सुनी जो है भेज़ दी गई शाहरा फिर वे कहते हैं तदा मारगे द्रश्टा तट रूह तरुत पाटनी रसा जलोग सम्रिध्या प्रतुल रबसायाति सर्मा रसम द्रश्टा सर्मया चिंदिदम तदा उसके बाद मारगे द्रश्टा मारगे में उससे दिखाई दिया क्या तट रूह तरुत पाटनी रसा अतन्त उथाल मारता हुआ जलोग सम्रिध्या जल के इस बहाव से प्रतुल रबसायाति सर्मा जाती है सर्मा प्रतुल रबसा अब वह जो है ना बहुत बड़े जल क को देख करके वह जल से वह जाना चाहती है रसाम द्रश्टा उस जल को देख करके सर्मया चिंतता हम उस जल को देख करके शर्मा के द्वारा चिंता की गई सर्मा सोचने लगी सर्मा के द्वारा चिंता की गई सोचा गया वह सोचने लगे सर्मा अवस्यम गच्छेम नदी मुझे तो अवस्य जाना है मुझे तो वस्य नदी के पार जाना यदि भवेत अद्यसुसा यदि आज यह है यदि अभी यह है उपर आ जाए माने यह जो गहरी है यह अगर अपनी गहराई साथ कर दे तो मुझे तो जाना है, मुझे तो जाना ही पड़ेगा अताहस ताम याचे हम, अताहस ताम मैं उस जल को याचे हम याचना करती हूँ विने वचसा नमर सरसा, उस सरमा सोच रही है मुझे याचना करनी चाहिए मैं याचना करती हूँ विनेवचसा नमर सुरसा जुके वेस्तिर से विनमर भाव से वै जल की याचना करती है जल से याचना करती है रसी कुरु कृपाम मुझ पर कृपा कर दीजिए जलसे बोली माग अभीरम तुम बहुत गहरे हो कुर्श्व गादम तुम मतलब अपनी गहराई को कम कर दो ये इंतरेयम जिसके द्वारा मैं तेर जाऊं परम चतीरम दू उस पार पहुचां अहम रजेयम मुझे जाना है साहिर हा, साहिर कहता है स्वामिना शोभन कार्यार्थम आरिगण मंगल कार्यार्थम स्वामिना हा, है स्वामी शोभन कार्यार्थम स्वान कार के लिए आरिगण मंगल कार्यार्थम आरिगणों के मंगल कार्यार्थम है जी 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 आरिगण के मंगल कार के लिए रसा उवाच जल कैता है अच्छा सुनकर के न हैं उस रस्त के बागी को सुनकर के सर्मया गर्जितं सरमा के दौरा गर्जना की गई सर्मप गरजने लगी पश्यमें सामर्थं कारनिष्ठा सामर्थं पस करनिष्ठा को देखो पसमें सामर्था मेरे सामर्थ को देखो कारे निष्ठा सामर्था मेरी कारे के निष्ठा को देखो इती उकता साजले अपतत सागता परम तेरं ऐसा कह करके साजले अपतत वे सुनी जो है सर्मा वे जल में गिर गई चल में कूद गई सागता परमतीरं वे उस पार चली गई रसा सा अदो मुखी भूता सा रसा वे जल अदो मुखी भूता लज्जित हो गया उसका मुख नीचे हो गया लज्ज या मलान मुखी जाता लज्जा से उसका मुख कुम ला गया खुद्र के द्वारा कैसे उस पार जाया गया पश्चति खुद्र सुनिम सर्माम वह नीच कुतिया सर्मा को देखता है उसने जो कहा था उसी भाव से वसको देखता है पश्चति क्शुद्र सुनिम सर्माम वह नीच कुतिया को सर्मा को वह देखता है पश्चति क्शुद्र सुनिम सर्माम हे जी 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 शाहिरह एवं सर्मा परत्तेरं प्रात्ता इताप पश्चती तदाप पश्चती बलम प्रिच्चती पड़ीम प्रिच्चती वरम गच्चती गुहां प्रविश्चती गुहायां पाण बेलियत रुद्धम प्रभुगो वर्द सर्वस्वम सब्ताम समाप्त मन्वेश्ण का र्यर्थम समाप्त मन्वेश्ण का र्यर्थ इमम सर्मा प्रतिरम प्राप्ता इस तरह से सर्मा नदी के उस पार पहुँच गई इताप प्रच्चती तदाप प्रच्चती यहां देखती है वहां देखती है वलम प्रच्चती वल को पूसते है पढ़ें प्रच्चती पढ़ को पूसते है ये जो वल और पढ़ हैं ये एक असुर्थ है जो सज्जन पुरसों को दुख देते हैं कष्ट देते हैं उनके सामान को उनके पदार्थ को जो हरण कर लेते हैं ऐसे लोग वल कह जाते हैं पढ़ कह जाते हैं और ऐसे लोग जो दान पुन नहीं करते हैं ऐसे लोगों को भी व और पड़ कहा जाता हैं तो जो पड़ नामक जो शत्रु था इसका दूसरा नाम वल भी था इसने देताओं की गाय को चुरा लिया था तो जो ऐसे सज्जम पुर्शों के पतार्तों को जो चोरी करने वाले लोग हैं उनने पड़ और वल कहा जाता हैं तो वलम प्रच्चती पड़ेंप्रच्चती वल को पूशते हैं पण को पूशते हैं वरम गच्चती गुहाम प्रविशती वन को जाते हैं गुफा को प्रवेश करते हैं गुफायाम पड़िर यदुरुद्धम प्रभो गोवर्दन सर्वस्वम गुफायाम गुफा में पड समाप्त मनवेशनार्थम अब खोज गाय की खोज की समाप्ति के लिए समाप्त मनवेशनार्थम गाय की खोज जो है राव समाप्त हो गए क्यूं क्यूंकि जो गाय रूपी धन था गोधन सर्वस्व जो था वह उसी गुफा में था प्रमुदिता इंद्र सुने सर्मा हे जी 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 अब इंद्र सुनी जो है वे बड़ी प्रसन हुई बड़ी प्रसन हुई बड़ी आनंदित हुई सर्मा के द्वारा गाई की खोश कर ले गई इस समाचार को इंदर्म वक्तुम इंदर के पास प्रस्तितासा वह कहने के लिए जाने लगी चली जा रही थे परम लेकिन वले ही सावरोदिता वल कि द्वारा वह सर्मा रोग दी गई हे सर में दुख्दम पीबतू ददी पीबतू गर्दम पीबतू अत्रतेश्टतू गोधनस भागम तुभ्यम दद्महा हे सर में हे सर में दुद्धम पी बदु दूद पीलो ददी पीलो ददी खालो गर्दम पी बदु घी पीलो अत्रतिस्टति याँ पर बैठ जा गोधनस भागम तुब्यम ददमा गाय के भाग को तुम्हीं भी देंगे तुब्यम ददमा तुमको भी हम देंगे गाय का जो ना हम लोबस ना अहां मैं नहीं हूँ लोभश सेविका लोव की दासी मैं लोव की दासी नहीं हूँ सेविका इंदरAK की आहांगु हे जी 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 इंद्र की स्वामी इंद्र की मैं सेविका हो अन्ते पड़ी भी सर्मा निंदिता अन्ते बाद में पड़ी पड़ी के द्वारा पड़ी के द्वारा सर्मा की निंदा की गए सर्मा को रभ भला उसने कहा क्या कहा एशा सर्मा जारुखादती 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 एशा सर्म के द्वारा कुछ भी नहीं सुना गया चार को वक्तुम सुनाने के लिए गवन आरभे चलना उसने प्रारम कर दीना प्रस्तिता सत्प्रिया सर्मा और वे सत्प्रिया जो सत्प्रिया सर्मा थी देव सुनी जो सत्प्रिया सर्मा थी वह वासे चली गई प्रस्तिता देव सुनी सर्मा प्रस्तिता चली गई देव सु तो यहाँ पर हमारा यह जो पाठ है त्रियोदशाप पाठा तेरे वाजो पाठ है सर्मा यहासिलम हमने इसके मातम से देखा कि करूर नाम का जो एक सेवक था वह तो गायों की खोच के लिए पढ़े के देश को गया लिकन वह उपहर के लोग में आकर कर वहीं पर रुग गया लेकिन देवताओं ने इंदर ने जब सुनी नाम की सर्मा नाम की जो कुतिया थी उसको जब भेजा तो उसने उन उपहरों को लेने से मना कर दिया और इंदर को सारा समाचर बताया कि गाय उनकी कहां पर छिपी हुई है और इसके बाद इंदर ने पढ़े देश पर किसी किसी 13 पार्ट के साथ मिलेंगे तब तक के लिए आप सभी लोगों को नमस्कार